नमस्कार दोस्तों, मैं dr. Swapnil sagar jain NIRAMAY HOMEOPATHY के अपने इस YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। नक्स वोमिका के बारे में कि नक्स वोमिका किस तरह से पेशेंट होता है, उसका उसके मेंटल symptoms किस तरह के होते हैं, हेड के symptoms किस तरह के होते हैं, उसके अलावा उसके जो आईज के सिम्टम, नोज के सिम्टम, स्टमक के सिम्टम, एब्डोमेन के सिस्टम किस तरह के होते हैं। इसका जो ज्यादातर जो symptoms होते हैं वो डिस्टेंशन के होते हैं, इंडाइजेशन के होते हैं। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि जो व्यक्ति इतने लंबे समय तक काम कर रहा है, घंटों एक ही जगह एक ही पोजीशन में बैठा हुआ है, उसकी जो इंटेस्टाइन है वो बिल्कुल सही से काम नहीं करने वाली, क्योंकि इंटेस्टाइन में मूवमेंट्स ही नहीं हो रहे हैं। इसके कारण जो उसका डाइजेशन है वो प्रॉपर नहीं हो पाता है, इंडाइजेशन की उसको प्रॉब्लम रहती है, तो फिर उसको बहुत सारे पेट में दर्द हो सकता है, क्रैम्प्स हो सकते हैं, कॉन्स्टिपेशन की शिकायत हो सकती है, क्रोन्स डिसीज हो सकता है, अल्सरेटिव कोलाइटिस उसको हो सकता है, और इसके अलावा उसको बहुत ज्यादा इरिटेबिलिटी हो सकती है पेट में दर्द के कारण, और इसके साथ साथ पेट में दर्द के साथ साथ बैक में भी उसको दर्द होने लगता है। तो ये सारे जो symptoms हैं ये नक्स वोमिका में एब्डोमेन के अंतर्गत आते हैं। इसी के साथ साथ रेक्टम के बारे में भी मैंने आपको बताया कि कॉन्स्टिपेशन की शिकायत होती है, दो दो तीन तीन बार उसको दिन में जाना पड़ता है, उसके बाद भी उसका जो बॉवेल है वो सही से काम नहीं करता है, रेक्टम इजीली खाली नहीं होता है, और उसको दिन में तीन बार, चार बार, दो बार, कभी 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 आधे आधे घंटे में भी उसको फ्रेश होने के लिए जाना पड़ सकता है। यदि हम बात करें कि ब्लैडर से रिलेटेड, यानी कि यूरिनरी ब्लैडर से रिलेटेड यदि हम symptoms की बात करते हैं तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो सिम्टम आता है वो होता है सिस्टाइटिस का सिम्टम, यानी कि ब्लैडर की जो वॉल होती है उसमें होने वाले इन्फेक्शन का के बारे में। इस तरह का जो पेशेंट होता है उसको कांस्टेंट अर्जिंग होती रहती है, यूरिन जाना है, बार बार यूरिन जाना है, हर आधे घंटे में, हर एक घंटे में, फिर दो दो तीन तीन बूंद कभी कभी यूरिन होती है, या फिर इस तरह की यूरिन होती है कि शुरू में अच्छा प्रेशर बन जाता है, उसके बाद चार पांच बार उसको ड्रिबलिंग हो जाती है। हालांकि इस तरह के जो पेशेंट होते हैं उनमें एग्रावेशन, वही जैसा मैंने आपको बताया है कि स्टिमुलेंट्स खाने से हो सकता है उसके symptoms में, ड्राई वेदर के कारण हो सकता है, और एमेलियोरेशन जो होता है वो वार्म कंडीशंस में उसको मिलता है, यानी कि यदि वो गर्म पानी से नहा लेगा तो उसको आराम मिलेगा। इसके बाद जो है वो यदि हम मेल जेनाइटेलिया की बात करते हैं, यानी कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पर जब हम आते हैं तो इस तरह के जो पेशेंट होते हैं वो आ, उनकी जो डिजायर होती है, उनकी जो सेक्सुअल डिजायर होती है वो बहुत ज्यादा बढ़ी हुई होती है, और उनको नाइट फॉल की भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा इसके कारण उनके शरीर में इंपोटेंसी डेवलप हो जाती है, यानी कि नपुंसकता डेवलप हो जाती है। फीमेल्स भी इसकी लगभग वैसी ही होती हैं, इस उनकी भी इंक्रीज्ड डिजायर होती है और उनको डिस्मीनोरिया की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है, यानी कि उनके जो मेंसेस होते हैं वो बहुत ज्यादा पेनफुल होते हैं। हिंदी में उसको बोलेंगे कि उनको जब उनके पीरियड्स आते हैं तो उनको बहुत ज्यादा दर्द होता है और सिकाई करने से उनको आराम मिलता है कि ये जो पेशेंट होता है इसको वार्म कवरिंग से, वार्म एप्लीकेशन से उसको बेनिफिट मिलता है। इसलिए इसकी जो फीमेल होंगी वो जब अपने लोअर एब्डोमेन पे सिकाई करती हैं गर्म पानी से या हॉट फोमेंटेशन किसी और चीज से करती हैं तो उनको बहुत ज्यादा रिलीफ मिलता है। इसके बाद उनको प्रोलैप्स की भी शिकायत होती है, यानी कि उनका जो यूट्रस होता है, यानी कि उनका जो गर्भाशय होता है वो अपनी जगह से थोड़ा सा खिसक जाता है, या फिर उनकी जो वेजाइना होती है, वेजाइनल प्रोलैप्स भी बहुत सारे लोगों में देखने को, बहुत सारी फीमेल्स में देखने को मिल सकता है। इसके अलावा इस प्रोलैप्स के कारण उनमें रेक्टम में बार-बार बहुत ज्यादा प्रेशर फील होता है, तो इसी कारण उनको कई बार दिन में चार पांच बार स्टूल के लिए जाना पड़ता है, फ्रेश होने के लिए जाना पड़ता है। अब हम बात करते हैं इसके रेस्पिरेटरी symptoms के बारे में। तो इसके जो रेस्पिरेटरी symptoms होते हैं वो एग्रावेट होते हैं सुबह तीन बजे से चार बजे के आसपास। सुबह मॉर्निंग में तीन चार बजे से वो जब जैसे ही उसकी नींद खुल जाती है इन symptoms के कारण, मान लीजिए खांसी आने लगती है या उसको नींद नहीं लगती है, स्लीपलेसनेस हो जाती है, अचानक से नींद खुल जाती है, तब इस कंडीशन में तीन चार बजे के आसपास उसको एग्रावेशन होने लगता है, एकदम से ठंड उसको फील हो सकती है। और खाना खाने के बाद भी उसको एग्रावेशन उसके रेस्पिरेटरी symptoms में होता है, यानी कि जैसे ही वो खाना खाया और उसको एकदम से खांसी चलने लगी। तो इस तरह की ये जो symptoms होते हैं ये रेस्पिरेटरी में हम देखते हैं और इनमें भी हमें वार्म एप्लीकेशन से, वार्म ड्रिंक से पेशेंट को बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है। इसकी जो खांसी होती है, मैंने अभी बताया कि ये सुबह सुबह बढ़ती है, जैसे ही सुबह सो के उठता है और एकदम से उसे बहुत तेज खांसी चलने लगती है। तो ये जो सिम्टम होता है ये नक्स वोमिका का खास तौर पर सिम्टम इस तरह का देखा जाता है। हालांकि काली कार्ब में भी एक मेडिसिन है जो उसमें भी तीन बजे से चार बजे तक के बीच में एग्रावेशन होता है, लेकिन उसका जो पेशेंट होता है वो इतना ज्यादा वर्कोहलिक नहीं होता जितना ज्यादा नक्स वोमिका का पेशेंट वर्कोहलिक होता है। यदि हम इसकी चेस्ट की बात करें तो चेस्ट में एंजाइना पेक्टोरिस बहुत ज्यादा देखा जाता है। एंजाइना पेक्टोरिस का मतलब है कि एक माइल्ड हार्ट अटैक जैसा होता है, सीने में लेफ्ट साइड में यहाँ अपर क्वाड्रेंट में यहाँ पर दर्द होता है। हालांकि कई बार इसका जो दर्द होता है वो इंडाइजेशन के कारण ज्यादातर देखने में मिलता है, यानी कि वो इंडाइजेशन के कारण है, उसको कोई स्टमक से रिलेटेड प्रॉब्लम है, कोई एब्डोमेन से रिलेटेड प्रॉब्लम है, कॉन्स्टिपेशन है, इसके कारण उसको फॉल्स एंजाइना उसमें देखने में मिलता है। इसके जो पेशेंट होते हैं उनमें पाल्पिटेशन बहुत ज्यादा होते हैं। पाल्पिटेशन का मतलब होता है कि उनके जो उनके जो हृदय की गति होती है वो एकदम से बहुत तेज हो जाती है और वो पूरे शरीर में महसूस की जा सकती है, यानी कि सीने पे हाथ रखेंगे तो ऐसा जो है चेस्ट ऊपर नीचे होती हुई दिखाई देगी, हाथों में पल्सेशन महसूस होगा, इस कंडीशन को पाल्पिटेशन बोलते हैं। और ये सारे जो symptoms होते हैं ये स्टिमुलेंट्स के खाने से, यानी कि मान लीजिए तंबाकू वो खाता है, अल्कोहल खाता है, पीता है, इसके अलावा अचार बहुत ज़्यादा खाता है, स्पाइसी फूड बहुत ज़्यादा खाता है, इन सब के इस्तेमाल से उसमें पाल्पिटेशंस जो हैं वो बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। अब यदि हम बात करें इसकी बैक से रिलेटेड तो उनको बहुत ज़्यादा दर्द होता है और उस दर्द का कारण होता है उसका पॉस्चर। कि ये जो पेशेंट होता है बहुत ज़्यादा वर्कोहलिक होता है, बहुत ज़्यादा घंटों तक एक जगह बैठ के काम करता रहता है, जिसके कारण उसका जो कमर होती है, उसकी जो रीढ़ की हड्डी होती है, कभी-कभी उसमें कर्वेचर आने लगते हैं, उनमें डिजनरेशन होने लगता है, जिसके कारण उसको दर्द होता है। और कमर में होने वाला ये जो दर्द है उसके लिए उसे आ, मतलब इतना ज्यादा दर्द होता है कि कई बार उसको बिस्तर पे उठ के बैठना पड़ता है करवट बदलने के लिए। मतलब सामान्य एक जो व्यक्ति होता है वो जब बिस्तर पे सो रहा होता है तो आराम से करवट ले लेता है, लेकिन नक्स वोमिका के जो पेशेंट होते हैं उनको कमर में दर्द के कारण मतलब इतनी ज्यादा तकलीफ होती है कि बिस्तर से उठ के बैठना पड़ता है, फिर दूसरी तरफ करवट लेके और फिर उसको लेटना पड़ता है। ये जो सारे सिम्टम होते हैं ये नक्स वोमिका के होते हैं। इसके बाद यदि हम एक्सट्रीमिटीज की बात करें यानी कि हाथ पैरों की बात करें तो नक्स वोमिका जिसे हिंदी में कुचला बोला जाता है, इसमें स्ट्राइकनाइन पाया जाता है। और स्ट्राइकनाइन का ये सिम्टम होता है कि वो हाथ पैरों में जर्क कराता है। जर्क मतलब एकदम से इस तरह से हाथ पैरों में महसूस होना, ओपिस्थोटोनस हो जाना, रीढ़ की हड्डी कर्व होने लगती है, जबड़ा जो है ये जॉ जो है एकदम से खुलने लगता है, बंद नहीं होता है, बहुत ज्यादा टाइट हो जाता है और जो है मसल में स्पाज्म आने लगते हैं, क्रैम्प्स आने लगते हैं। इस तरह के ये जो symptoms होते हैं वो नक्स वोमिका के पेशेंट में देखे जा सकते हैं। तो डायबिटिक न्यूरोपैथी के केसेस में नक्स वोमिका बहुत अच्छा काम कर सकती है यदि उसके symptoms पेशेंट से मिल रहे हो, क्योंकि डायबिटिक न्यूरोपैथी के जो केस होते हैं उनमें पेशेंट्स के हाथ पैर बहुत ज्यादा दुखते हैं, बहुत ज्यादा उनको तकलीफ होती है, तब हम नक्स वोमिका पेशेंट के सिम्टम से मैच करके उनको दे सकते हैं। और अगला सिम्टम होता है स्लीपलेसनेस। ये बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है। इसके पीछे कारण है कि पेशेंट बहुत ज्यादा लंबे समय तक काम करता है, स्टिमुलेंट्स का यूज करता है, शराब पी ली, तंबाकू खा लिया, बहुत ज्यादा चाय पीता है, एक कॉफी फिर दो कॉफी फिर चार कॉफी, इस तरह से वो यूज करता रहता है, जिसके कारण उसको नींद नहीं आती है। जब वो सोने की कोशिश करता है तब भी चूंकि उसकी बॉडी में इस तरह के स्टिमुलेंट्स का प्रभाव रहता है तो उसको बिल्कुल भी नींद नहीं आती है। सुबह तीन चार बजे के आसपास वो उठ जाता है और जैसे ही उठता है उसको रेस्टलेसनेस होने लगती है, घबराहट होने लगती है, खांसी चलने लगती है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था। चूंकि ये जो बंदा होता है ये एकदम बिजनेस माइंडेड होता है, मतलब उसे अपने काम से मतलब है, तो जैसे ही सुबह सोकर उठेगा तो उसको लगेगा कि अरे मुझे आज ये काम पे करना है, मुझे आज वो काम करना है। तो जो बंदा लगातार इस तरह अपने बिजनेस के बारे में सोच रहा है उसको नींद कैसे आ सकती है। तो ये जो सारे symptoms होते हैं ये उसकी नींद से रिलेटेड होते हैं। अब जब उसको रात में नींद नहीं लगेगी तो दिन में उसे नींद आने लगती है, तो नींद आती है लेकिन उसके बाद भी वो चूंकि वर्कोहलिक है तो बिल्कुल काम करता रहता है, आंखों में स्ट्रेन आने लगता है और इसके कारण उसको फोटोफोबिया की शिकायत हो जाती है। यदि हम इसके सपनों की बात करते हैं तो चूंकि ये जो व्यक्ति होता है ये फास्टिडियस होता है, इरिटेबल होता है, तो इसके सपने भी उसी तरह के होंगे, क्योंकि हमारे सपने जो हैं वो हमारे सबकॉन्शियस माइंड को रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसके जो सपने होंगे वो भी लड़ाई झगड़े वाले होंगे, झगड़ालू प्रवृत्ति का होता है चूंकि ये, तो इसको सपने आएंगे कि आज उसने किसी अपने कलीग से लड़ाई कर ली या उसकी लड़ाई उसके फादर से हो गई या अपने भाइयों में आपस में लड़ाई हो गई। बच्चा जो होगा वो जब सपने देखेगा तो वो देखेगा कि स्कूल में किसी ने उसका पेन ले लिया और उसने उससे लड़ाई कर ली, क्योंकि ये तो फास्टिडियस है, तो उसका जो पेन उसका था जब वो उसका है तो उसको यूज करना है। बच्चों का एक खास सिम्टम होता है कि ये जो बच्चे होते हैं इनको अपनी चीजें किसी से शेयर करना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। पूरे symptoms से मैच करके इस मेडिसिन का उपयोग कर सकते हैं। पोटेंसीज की जहां तक बात आती है, ये वन एम पोटेंसी है। वन एम पोटेंसी का यूज हमें डिपेंड करता है कि पेशेंट के symptoms की इंटेंसिटी कैसी है, उसकी क्रॉनिसिटी कितनी है। यदि बहुत ज़्यादा मेंटल symptoms बहुत ज़्यादा उससे मैच कर रहे हैं तब हम वन एम पोटेंसी यूज कर सकते हैं, और बहुत ज़्यादा पैथोलॉजिकल symptoms उससे मैच कर रहे हैं तो हम 200 पोटेंसी से शुरू कर सकते हैं, और इस तरह से हम नक्स वोमिका यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में हम बात करेंगे कुछ और नई बीमारियों और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।